क्या इंग्लिश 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 लगा रख है बे चार साल का थाम है जब मेरे पापा जबलपूर में किसी हलवाई के आखाम करते थे खुद तो कभी स्कूल गए नहीं इसलिए अपने गान घिस घिस के मुझ को स्कूल में बर्ती करवाया अब कहने के लिए तो वो इंग्लिश मेडियम स्कूल था लेकिन साले हमारे टीचर लोग खुद हिंदी में बात करते थे हमारे स्कूल के लड़के एक दूसरे से यो वासाप डो ऐसे बात निकरते है क्या वह अगरा है तेरा लंडा अचकल है ऐसे गले मिलते हैं किसी तरह रटा मार मार के मार मार के 10 तक पहुँचे तो पता चला कि जिंदगी में सफल होने के लिए एक ही तरीका है और वो है इंजिनियरिंग सब यह कहते थे माबाप, टीचर लोग, गली का वाच्बन भी हमसे पूछता था और भाया, कैसी चल ली आपकी तरही, भग बेंचो तुमको कह करना है इसलिए हमारे स्कूल के बच्चे हम सब पहुच गया बगरो की तरह मैं, IIT, मैं, NIT और जिस बच्चे ने अपने बाप को जले भी तलते देखा है वो तो यही सोचेगा ना कि जिंदगी में पैसा ही सब कुछ है और इंगलिस सुनेगा तुम हादर चोट तो सुन्क तेंथ के बाद दो साल लग गया इस कॉलेज में घुसने के लिए कोचिंग में निकाल दी है ना कुछ खेले, ना कुछ सीखे और दो साल बाद जब यहां पहुँचे तो पता चला कि बड़े शहरों के कॉन्वेंट स्कूल के पड़े बच्चे जब अंग्रेजी में बात करते हैं तो मरे हुए फूल भी खिल उटते हैं हवा में ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ जाती है इनकी अंग्रेजी सुनके और पूरे कॉलेज की लड़कियां इन इंग्लिस स्पीकिंग लड़कों को अपना जीवनसाथी.com मान चुकी है तुझे क्या लगता है? मुझे कभी लगा नहीं? कि मैं अपनी अंग्रेजी पे काम करूँ, अपने परस्नालिटी पे काम करूँ, बहुत लगा? ये चूतिया इंडर्स वाइली सिविलाजेशन का जो एडूकेशन सिस्टम बिठा के रखे हो जिसमें हर साल में 10 सबजेक्ट, हर सबजेक्ट में थियरी, प्रैक्टिकल, वाइवा, लैब वर्क, एक्स्टरनल, इंटरनल, मेजर्स, माहिनर्स, असाइन्मेंट, प्रोजेक्ट, तीसिस, गांड मार के रख लिया हमारी माहिनों तक नहाना भूल चाते हैं हम लो और फिर हमारा perception बना देते हो कि हम ऐसी रहना चाते है अब इस साल में एक बार कल्चरल फेस्टिवाल आता है, एक बार, उसके लिए भी प्रोफेसर से भीक मांगनी पड़ती है बिना English भूले, बिना लड़कियों से बात किये, कौन गांडू रहना चाता है बैसे पर ताइम का है कुछ सीखने के लिए, लगे पड़े है, कोडिंग सीखने है, तीन तीन लैंवेज सीखने है, अलग अलग English थोड के लिकिन जब लगे प्लस्मेंट की बात है, तो सब को अप्रिटूड चाहिए, परस्नलिटी चाहिए, इंग्लियस पीकिंग चाहिए, इंग्लिस पीकिंग चाहिए, इस नौट थूट थूट एंडियू एंट इस बात्श काया है, बिना कुट देए जाओ पूर्ण से बोल दिये मैंने चार ओर लाइन अग्रेजी में अब बताईए क्या मैं आपके मल्टिनेशनल कंपणी के लायक हूँ Do I have the potential to be a slave of your esteemed organization